नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। पांच राज्यों के चुनाव संपन्न हो चुके हैं और पांच राज्यों में संपन्न हुए विधानसभा चुनावों में हिंदी पट्टी के तीन राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की बम्पर जीत के साथ ही विपक्षी दलों ने ई वी एम पर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। चाहे वो Congress हो, समाजवादी पार्टी हो या फिर शिवसेना ही क्यों ना हो, इन सभी दलों के नेताओं ने BJP की जीत को लेकर ई वी एम पर सवाल उठाए तो वहीं BJP के नेताओं ने इसका जवाब भी यहां दिया। सबसे पहले बात करते हैं उन नेताओं की जिन्होंने सवाल किए। इससे पहले नंबर सबसे पहले नंबर पर आते हैं Congress के नेता Deigvijay Singh. उन्होंने कहा, ऐसी कोई भी मशीन जिसमें चिप लगी हो वो हैक की जा सकती है और मैं साल दो हज़ार तेईस से ही ई वी एम में मतदान कराए जाने के खिलाफ रहा हूं। Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता आगे सवालिया लहजे में कहा कि क्या हम भारतीय लोकतंत्र को प्रोफेशनल हैकर्स द्वारा कंट्रोल किया जाना दे सकते हैं। उसके बाद यहां पर आपको बता दें कि Deigvijay Singh ने सोमवार को ट्वीट की एक सीरीज में पोस्टल बैलेट के जरिए मिले मतदानों की जानकारी शेयर की थी। पोस्टल बैलेट के जरिए पड़ने वाले वोटों में ज्यादातर सीटों पर Congress पार्टी को BJP से ज्यादा वोट मिले हैं। इस पर Deigvijay Singh सवाल करते हुए कहते हैं कि अगर जनता वही है तो ई वी एम और पोस्टल बैलेट के वोटिंग पैटर्न में इतना अंतर कैसे यहां पर आ गया। Deigvijay Singh ने पोस्टल बैलेट के नतीजों की जानकारी देते हुए लिखा, पोस्टल बैलेट के जरिए हमें यानी Congress को एक सौ निन्यानवे सीटों पर बढ़त है, जबकि इनमें से अधिकांश सीटों पर ई वी एम काउंटिंग में हमें मतदाताओं का पूर्ण विश्वास न मिल सका। पूर्व मुख्यमंत्री इसी के साथ लिखा, यह भी कहा जा सकता है कि जब तंत्र जीतता है तो जनता यानी कि लोग हार जाती है। इसके अलावा नेता उदित राज जो कि Congress से ही है, उन्होंने भी यहाँ पर ई वी एम पर कुछ ऐसा कहा कि वरना ऐसे नतीजों की उम्मीद नहीं थी। फिर इसी तरह समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव का बयान आया। अखिलेश ने कहा कि अगर अमेरिका और जापान में बैलेट पेपर की व्यवस्था है तो हमें भी वो यहाँ पर अपनानी चाहिए। इसी तरह शिवसेना सांसद संजय राउत भी कल यहाँ पर इस मुद्दे को लेकर बरसते नजर आए थे। संजय राउत ने यहाँ पर कहा था कि ई वी एम को हटाकर बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए, तो जहां तीन राज्यों में भाजपा जीती है, हो सकता है कि एक, एक भी राज्य में उनको जीत पाना मुश्किल हो जाता। इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ पर अब ई वी एम को लेकर जिस तरीके से मुद्दा बड़ा होता जा रहा है, Congress नेता, समाजवादी पार्टी के नेता, शिवसेना के नेता तमाम नेता यहाँ ई वी एम का मुद्दा उठा रहे हैं कि इसी वजह से ई वी एम के साथ गड़बड़ी कर यहाँ भाजपा ने अपनी सरकार बनाई है। और देखिए यहाँ पर अगर आपको जानकारी बता दें कि ई वी एम का मुद्दा इसलिए भी उठ रहा है क्योंकि मध्य प्रदेश में चुनाव खत्म होने के बाद जिस दौरान वोटिंग चल रही थी, शाम को ही शिवपुरी सीट से, जो कि सिंधिया का गढ़ कहा जाता है, एक कब्रिस्तान के अंदर छह ई वी एम मशीन पाई गई। उसके बाद दो से तीन दिन बाद में मध्य प्रदेश के बालाघाट में जो आ, कह सकते हैं बैलेट जो यहाँ पर देखा गया था पोस्टल बैलेट, उसको यहाँ पर तारीखों से पहले खोल दिया गया। तो जब इतने बड़े मुद्दे यहाँ सामने आए, जो तस्वीरें यहाँ पर सामने आई, यहाँ तक कि वीडियोस भी यहाँ पर सामने आई, इसी वजह से बार बार ई वी एम का मुद्दा यहाँ पर उठाया जा रहा है। क्या इस ई वी एम के मुद्दे पर सबका मुंह बंद करने के लिए चुनाव आयोग यहाँ पर अपना कोई ऐसा फैसला सुना सकते हैं या नहीं? इस रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिएगा S P N nine news. धन्यवाद।